Hello everyone, last tutorial में हमने Controls के फर्स्ट फाइव code blocks को गौर से देखा था और इस वीडियो में हम लोग नेक्स्ट थ्री code blocks को देखेंगे जो कि है wait until, repeat until and stop. तो सबसे पहले मैं Wait Until को देखता हूँ। तो Wait Until हमारा ऐसा कोड ब्लॉक है जो कि जो नेक्स्ट कोड ब्लॉक है वो तब तक एग्जीक्यूट नहीं करेगा जब तक कोई कंडीशन इसके अंदर जो हम लोग लिखेंगे वो ट्रू नहीं हो जाती। तो let's say अगर हमारे इसके अंदर कंडीशन फॉल्स है तो ये वेट करता रहेगा जब तक वो कंडीशन ट्रू नहीं हो जाती, और जैसी कंडीशन ट्रू होगी तो उसके बाद वो कोई अगला कोड ब्लॉक एग्जीक्यूट कर सकता है। तो इस कोड ब्लॉक को डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए हम लोग एक छोटा सा प्रोग्राम लिखते हैं जिसमें हम लोग करेंगे क्या कि ये जो हमारी कैट है ये हम लोग नीचे की तरफ बार बार लेके जाएंगे, और मैं जैसे ही अपना स्पेस का की प्रेस करूँगा अपने कीबोर्ड पे तो ये मेरी कैट जंप करेगी। तो सबसे पहले मैं कोड ब्लॉक लिखता हूँ जिसमें ये जो मेरी कैट है नीचे की तरफ जाएगी। तो मैं इवेंट्स पे जाता हूँ और when green flag click लिखता हूँ और फिर मैं कंट्रोल में जाता हूँ और फॉरएवर लिखता हूँ। और ये फॉरएवर हमने इसलिए लिखा है क्योंकि हमें अपनी कैट को बार बार नीचे लेके जाना है। अब कैट को बार बार नीचे नीचे लेके जाने के लिए मैं क्या करता हूँ, अपने वेरिएबल पे जाता हूँ और एक नया वेरिएबल बनाता हूँ जिसको मैं ग्रेविटी का नाम देता हूँ। और ये ग्रेविटी जो है क्या करेगी, ये मेरी कैट को नीचे की तरफ लेके जाएगी। तो सबसे पहले मैं इस ग्रेविटी को ज़ीरो सेट करता हूँ और उसके बाद मैं क्या करता हूँ, इस ग्रेविटी को चेंज करूँगा बार बार माइनस वन से ताकि ये बार बार नीचे आती रहे वैल्यू। और अब मैं क्या कर सकता हूँ कि मैं अगर अपनी इस कैट की ये जो वाई एक्सिस है इसको चेंज करूँ और मैं इसको चेंज करूँ ग्रेविटी से तो मेरी कैट बार बार नीचे की तरफ आएगी। तो मैं क्या करता हूँ, अपने मोशन पे जाता हूँ और चेंज वाई बाय ग्रेविटी करता हूँ। तो मैं वेरिएबल पे गया और यहाँ पे मैंने ग्रेविटी चूज़ कर ली। अब मैं इस कोड ब्लॉक को रन करूँगा और हम लोग देखेंगे कि ये मेरी कैट एकदम नीचे की तरफ गिरेगी। तो अब मैं इसे रन करता हूँ तो ये हमने देखा कि ये मेरी कैट नीचे की तरफ गिर गई। अब हम लोग अगला कोड ब्लॉक लिखते हैं जिसमें हम लोग करेंगे क्या कि जब मैं स्पेस प्रेस करूं तो ये मेरी कैट जंप करे। तो उसके लिए मैं दोबारा इवेंट्स पर जाता हूं और ये ग्रीन फ्लैग क्लिक का कोड ब्लॉक लिखता हूँ। और क्योंकि मुझे चेक करना है कि मैं स्पेस प्रेस जब करूँ तो मेरी कैट जंप करे, और क्योंकि ये काम मुझे बार बार चेक करना है तो मैं ये फॉर एवर का कोड ब्लॉक लाता हूँ और फिर मैं इस इफ़ कंडीशन में चेक करूँगा कि मैं कब स्पेस प्रेस कर रहा हूँ। तो स्पेस प्रेस करने के लिए मैं सेंसिंग पर जाऊँगा और मैं देखूँगा कि मैंने ये जो स्पेस का जो बटन है ये प्रेस कब किया है। तो इसके लिए मैं ये की स्पेस प्रेस का कोड ब्लॉक ले आया हूँ। और अब मैं क्या करूँगा, मैं अपनी ये जो ग्रेविटी है इसको 10 पे सेट कर दूँगा ताकि ये जो मेरी कैट है ये जंप करे। तो अब मैंने ये कोड ब्लॉक लिख दिया। तो अब देखें होगा क्या, जब मैं ये ग्रीन प्रेस का बटन दबाऊंगा और अब मैं स्पेस प्रेस कर रहा हूँ तो हम लोग देख सकते हैं कि ये कैसे कैट जंप कर रही है। पर इसमें एक बात नोटिस करने की ये है कि लेट्स से मैं स्पेस प्रेस करके छोड़ता ही नहीं हूँ, तो अब देखें होगा क्या कि ये मेरी कैट बार बार ऊपर जाए जा रही है। अब मैं दोबारा स्पेस प्रेस कर रहा हूँ पर छोड़ नहीं रहा, तो ये लोग हम लोग देख सकते हैं कि ये मेरी कैट बार बार ऊपर जा रही है। तो लेट्स से मैं ऐसा करना नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ कि मैं यूज़र को फोर्स करूँ कि वो इस जो स्पेस प्रेस है इसको छोड़े और तब वो जब प्रेस करे नेक्स्ट टाइम तब ही मेरी कैट जंप हो, वरना मेरी कैट जंप ना हो। तो उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ कि मैं ये Wait Until का कोड ब्लॉक यूज़ कर सकता हूँ और इसमें मैं कंडीशन लिख सकता हूँ कि जब वो की प्रेस को छोड़े तभी आगे काम हो। तो मैं क्या करता हूँ, इस सेट ग्रेविटी 10 के नीचे वेट करता हूँ और मुझे वेट किस चीज़ का करना है कि मैं कब ये की प्रेस छोड़ूँ। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, मैं अपने ऑपरेटर्स पे जाके नॉट ऑपरेटर लाता हूँ और इस नॉट ऑपरेटर के अंदर मैं दोबारा चेक करता हूँ कि की प्रेस्ड हुई है कि नहीं। तो अब मैं की प्रेस्ड इस नॉट के अंदर लिखता हूँ। तो बेसिकली अब होगा क्या कि ये तब तक वेट करेगा जब तक मैं अपना की प्रेस छोड़ूंगा नहीं। तो अब मैं इस कैट को ऊपर लेके जाके दोबारा रन करता हूँ। तो हम लोग देख सकते हैं कि मेरी कैट जंप तो कर रही है, पर अगर मैं की प्रेस रखे रहा हूँ तब भी मेरी कैट नीचे आ रही है, जबकि जब मैंने Wait Until का कोड ब्लॉक नहीं लिखा था तो मेरी कैट ऊपर जा रही थी। तो अब मैं अपनी की प्रेस करके रख रहा हूँ, तो हम लोग देख सकते हैं ये मेरी कैट कैसे नीचे आ गई। और अब मुझे अपना की प्रेस छोड़ना पड़ रहा है ताकि मैं कैट को बार बार जंप करा सकूं। तो ये हमने एक सिंपल सा यूज़ केस देखा Wait Until का, जिसमें हम लोग फोर्स कर रहे हैं यूज़र को कि वो स्पेस का जो की बटन है उसको छोड़े, तभी हम लोग अपनी कैट को दोबारा जंप करा सकते हैं।
तो अब मैं इन दोनों code Blocks को डिलीट करता हूँ। अब हम लोग अपना अगला कोड ब्लॉक देखते हैं जो कि है रिपीट Until का। और रिपीट Until हमारा ऐसा कोड ब्लॉक है जो कि कोई काम करता रहेगा जब तक वो ट्रू नहीं हो जाता उसकी कंडीशन। तो let's say मैं एक ऐसा कोड ब्लॉक लिखता हूँ जिसमें मैं चाहता हूँ कि ये जो मेरी कैट है ये आगे मूव करती रहे जब तक वो इस एज पे टच ना कर जाए। तो इसको आगे मूव कराने के लिए मैं मोशन पे जा सकता हूँ और मूव टेन स्टेप्स लिख सकता हूँ। और मुझे इस कोड को ग्रीन फ्लैग पे रन करना है तो मैं इवेंट्स पे जाता हूँ और when green flag click का कोड ब्लॉक लाता हूँ। और इस रिपीट Until में मैं चाहता हूँ कि जब मेरी कैट एज को टच करे तभी वो बेसिकली मूव आगे ना करे। तो मैं क्या करता हूँ, मैं टचिंग का कोड ब्लॉक लाता हूँ और यहाँ पे माउस पॉइंटर की जगह एज चूज़ कर लेता हूँ। तो अब होगा क्या है कि ये कैट मेरी आगे मूव करती रहेगी जब तक वो इस एज को टच नहीं कर लेती। तो अब मैं इसे रन करता हूँ। तो हम लोग देख सकते हैं कि जैसे उसने एज को टच किया तब मेरी कैट रुक गई। इसी तरह अगर मैं उसे दोबारा रन करूँ तो हम लोग देख सकते हैं कि ये बिल्कुल परफेक्टली काम कर रहा है। तो ये जो हमारा रिपीट Until है ये तब तक वो काम करता रहेगा जब तक कोई कंडीशन ट्रू नहीं हो जाती। अब हम लोग अपना अगला कोड ब्लॉक देखते हैं जो कि है स्टॉप all का। तो स्टॉप all हमारा ऐसा कोड ब्लॉक है जो कि हमारी जो स्क्रीन पे कुछ भी चल रहा होगा, जो भी कोड चल रहा होगा, वो उसको फ़ौरन स्टॉप कर देगा। Let's say मैं कहता हूँ कि अगर मेरी ये जो कैट है इस बिल्डिंग जो है इधर इसको टच कर दे तो सब कुछ स्टॉप हो जाए। तो अभी जो हमने पिछला कोड देखा था, हमने देखा था कि ये जो मेरी कैट है ये एज को टच करेगी जब, सिर्फ तभी रुकेगी। बट let's say मैं लिखता हूँ कि जब मेरी कैट इस बिल्डिंग को टच कर जाए तो सब कुछ स्टॉप हो जाए। तो उसके लिए मैं अपनी इफ़ की कंडीशन लाता हूँ और इसको मूव के नीचे लिखता हूँ। और अब मैं यहाँ पे चेक करता हूँ कि क्या मेरी जो कैट है बिल्डिंग को टच कर रही है कि नहीं। तो मैं सेंसिंग पे जाता हूँ और यहाँ पे मैं कहता हूँ टचिंग और यहाँ पे माउस पॉइंटर की जगह बिल्डिंग कर देता हूँ। और मैंने बिल्डिंग इसलिए किया क्योंकि ये हमारे sprite का नाम भी बिल्डिंग है। तो अगर अब मेरी कैट बिल्डिंग को टच करेगी तो let's say मैं सब कुछ स्टॉप करना चाहता हूँ।
तो अब होगा क्या कि देखें अभी तो जब मैं इसको रन करूँगा तो ये एज तक चलेगा, पर लेट्स से अगर मैं इसको नीचे लाता हूँ कैट को और अगर अब मैं इसको रन करूँ तो ये देखें कैसे मेरा code block इधर ही स्टॉप हो गया, ये मेरी कैट एज तक नहीं गई। तो यहाँ पे हमने देखा कि ये स्टॉप all जो है हमारा सारा कोड जितना भी script पे लिखा हुआ होगा वो स्टॉप कर देगी। इसी तरह इस स्टॉप के हमारे पास अलग ऑप्शन भी है। ये स्टॉप का जो all ऑप्शन है वो सब कुछ स्टॉप कर देगा। ये जो this script है वो खाली इस ही कोड script को स्टॉप करेगा, और ये जो अदर script इन sprite है वो और भी जो कोड लिखा होगा, लेट्स से अगर मैं दोबारा ये ग्रीन फ्लैग का ले आऊँ और मैं लुक्स पे कुछ और इधर लिख दूँ तो ये जो लास्ट वाला ऑप्शन है अदर scripts इन sprite वो इसको भी स्टॉप कर देगा। तो ये इन तीनों में फ़र्क है। तो आज के tutorial में बस इतना ही। अगर आपका कोई सवाल है या आपको कुछ समझ नहीं आया तो कमेंट करें, और अगर आपको ये चैनल पसंद है तो इसे सब्सक्राइब भी करें। Thank you.